हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे मोबाइल के यूजेस की। जो आजकल की जनरेशन है वो Mobile Phone की बहुत ही एडिक्टेड हो गई है। स्टूडेंट्स लाइफ में ही वो पूरे पूरे दिन फ़ोन में लगे रहते हैं। तो ये बहुत ही एक चिंता का विषय है कि वो जो उनका टाइम है, जो बहुत ही उनका प्रीशियस टाइम है, जो उनको लगाना चाहिए अपनी एजुकेशन में, अपनी पढ़ाई में, कैरियर की तरफ, वो ध्यान लगा रहे हैं अपना Mobile Phone में। और Mobile Phone में आजकल सोशल मीडिया में इतना एक्टिव है सब, और Mobile Phone में अगर आप कुछ देखने बैठो तो उससे रिलेटेड जो चीज़ें होती हैं वो अपने आप ऑटोमेटिकली फिर आपके सामने आने लगती हैं। तो अगर एक बार हम बैठते हैं फ़ोन में तो फिर हमारा कई कई घंटे जो हैं उस फ़ोन में ही निकल जाता है। और फिर भी जो मैच्योर लोग होते हैं वो समझते हैं, उनके वो लाइफ के किसी मुकाम तक पहुँच चुके होते हैं, उनका टाइम अगर थोड़ा बहुत उसमें निकल भी जाए तो इतना फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जो स्टूडेंट्स हैं जिनकी भी लाइफ की शुरुआत ही हुई है, जो स्टूडेंट हैं टेंथ में हैं, ट्वेल्थ में हैं, उन जो जिनको लाइफ का जिनका बेस बन रहा है अभी, वो स्टूडेंट कई कई घंटे निकाल देते हैं Mobile Phone में और पूरा पूरा टाइम उनका निकल जाता है, उनको दो दो तीन तीन घंटे पता नहीं चलता। इनसे उनकी फ़िज़िकल हेल्थ पे तो इफ़ेक्ट पड़ता ही है। जो वो अपनी लाइफ में कुछ गोल हासिल करना चाहते हैं तो वो उससे ही भटक जाते हैं। तो आज ये वीडियो मैं उन्हीं के लिए बना रही हूँ कि अपना ये टाइम जो है वो अपना Mobile Phone में ख़राब ना करिए और अपने इस टाइम को यूटिलाइज़ करिए, क्योंकि जो आपका ये लाइफ का टाइम है बहुत ही प्रीशियस है। और इस टाइम में अगर आप लाइफ में कुछ कर पाए तो आप फिर थर्टी फोर्टी की एज के बाद बैठ के अपने आराम से जो है अपनी लाइफ को एंजॉय कर सकते हैं। लेकिन ये टाइम अगर आपने अपना फ़ोन में निकाल दिया, बेमतलब की चीज़ों में वेस्ट कर दिया, तो आने वाले टाइम में आपको इसका बहुत ही जो कंसिक्वेंसेज हैं बहुत ही ज़्यादा इसके वो हार्मफुल होने वाले हैं। ये अभी आपको पता नहीं चलेगा क्योंकि आपको लगता है कि क्या फ़र्क पड़ता है एक दो घंटे, लेकिन एक दो घंटे हम बैठते हैं थोड़ी देर के लिए ही, लेकिन वो टाइम धीरे धीरे इतना निकल जाता है कि हम कई कई घंटे उसमें निकाल देते हैं। और अगर हम एक चीज़ देखने बैठते हैं यूट्यूब पे तो उस तरह की दस चीज़ हमारे सामने आ जाती हैं। और अगर हम सोचते हैं कि फ़ोन को हम साइड में रख दें, हम नहीं देखेंगे, अपने आप को इस तरह से करें, तो हम ऐसे हमारा मन तो फ़ोन पे ही पड़ा रहता है। और स्टूडेंट्स जो हैं, जो रात को जिनको पढ़ना चाहिए वो रात को पबजी खेलते हैं। मैं मैं जो है बाय प्रोफेशन एक टीचर हूँ, तो मैं देखती हूँ स्टूडेंट्स को रातों को वो पढ़ने के बजाय पबजी पे टाइम स्पेंड करते हैं। और सुबह को उनकी आँखें देखो, ऐसा लगता है कि जैसे वो अभी नींद में ही है। और वो अपना टाइम जो है फ़िज़िकली भी इसमें वेस्ट कर रहे हैं, फ़िज़िकली भी वो वीक हो रहे हैं इस तरीके से, और जो है अपना टाइम तो वेस्ट कर ही रहे हैं। तो उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए मैं कहना चाहूँगी कि अपना टाइम जो है इसमें वेस्ट ना करके, अब ये सोचेंगे आप कि अब हम कैसे अपने टाइम को, कैसे हम जो है फ़ोन से अपने आप को हटाएं। तो उसका ही मैं आपको बताती हूँ कि उसका आप कैसे कर सकते हैं। तो देखिए, आपने लाइफ में कुछ ना कुछ सोचा होगा कि हमें लाइफ में ये बनना है, अगर वो आप केवल ऐसे ही सोच रहे हैं कि बस बोल दिया हवा में कि हाँ ये बनना है तो तो आप नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर आपके अंदर बर्निंग डिज़ायर है कि हाँ मुझे लाइफ में कुछ अचीव करना है, कहीं किसी मुकाम पे पहुंचना है मुझे, तो उस तरह से देखिए कि आपको लाइफ में कहाँ जाना है, क्या बर्निंग डिज़ायर है आपकी लाइफ में। तो फिर उस डिज़ायर के लिए जो आपको चीज़ें चाहिए वो आप जो है सोशल मीडिया पे सर्च कर सकते हैं। तो उससे जो आपका टाइम भी आप उसमें लगा रहे हैं अपना, तो वो टाइम आपका पॉजिटिव वे में जा रहा है कि आप जो है उससे रिलेटेड चीज़ों को सर्च कर रहे हैं तो उससे आपकी नॉलेज बढ़ रही है। और अगर आप टाइम वो स्पेंड भी कर रहे हैं तो उसमें आपका टाइम वेस्ट नहीं हो रहा, आप जो है अपने टाइम को यूटिलाइज़ कर रहे हैं। तो उन चीज़ों को इकट्ठा करिए। अब जैसे कि मान लो कि आपकी इंग्लिश स्पीकिंग है वो वीक है, तो आप जो है इंग्लिश स्पीकिंग कोर्सेज़ काफ़ी अवेलेबल हैं। आप जो है कोई भी चीज़ें आप चाहते हैं स्टडी से रिलेटेड हैं आपकी, वो आप चाहते हैं कि उसके बारे में आपको जानकारी लेना चाहें तो वो भी आपके फ़ोन में अवेलेबल हैं। तो मतलब आपके फ़ोन में हर चीज़ अवेलेबल है यूट्यूब पे। लेकिन बस आपको क्या करना है कि जो आपके गेम हैं या जो यूज़लेस थिंग्स हैं जिसमें आपका टाइम वेस्ट होगा, जिसका कुछ आपको आउटपुट नहीं मिलने वाला, उन चीज़ों को छोड़कर आप अगर फ़ोन में उन चीज़ों को सर्च करें जो आपकी पढ़ाई से रिलेटेड है या आपके कैरियर से रिलेटेड है, तो उससे वो जो आपका टाइम उसमें लगेगा और फिर आपको मज़ा भी आएगा धीरे धीरे। जब आप चीज़ों को सीखना शुरू करेंगे, उनको लिखना शुरू करेंगे और आपको लगेगा कि हाँ ये टाइम जो है यूटिलाइज़ हो रहा है मेरा, फिर आपको ना तो गिल्टनेस फील होगी और ना ही फिर आपका ये होगा कि हमारा टाइम इसमें ख़राब हो रहा है। तो उन चीज़ों को आप लिखते जाइए और उस चीज़ उस चीज़ के बारे में फिर आपकी नॉलेज ही बढ़ती जाएगी, जो आपके आगे जाके आपके लिए बहुत ही बेनिफिट होगी। और ऐसे ही मैं बड़ों से भी कहना चाहती हूँ जो घर में पेरेंट्स होते हैं वो भी फ़ोन पे कम लगें, और ताकि उनके बच्चे जो है उनको देखकर, क्योंकि अगर हम पेरेंट्स ही खुद ही फ़ोन पे लगे रहेंगे तो बच्चों को रोक नहीं पाएंगे। ठीक है, तो मैं स्टूडेंट से ही रिक्वेस्ट करूँगी कि अपना आपका टाइम बहुत कीमती है और ये ADDICTION हो चुका है फ़ोन पे, सबको आजकल ADDICTION हो चुका है। हम खाली एक मिनट नहीं बैठ सकते बिना फ़ोन के। ऑनलाइन क्लासेस भी चल रही हैं तो हम क्या करते हैं कि फ़ोन में कुछ ना कुछ गेम में लग जाते हैं। आप एक बार सोच के देखिए कि जो गेम है या जो सोशल मीडिया है, फेसबुक है, व्हाट्सअप है, उस पर लगने के बाद आप कितना घंटा ऐसा होता है कि आपको पता ही नहीं चलता, और फिर उस पर लगने के बाद आपने उसमें से क्या सीखा, तो आप ये अपने आप से पूछेंगे ना तो आपको खुद ही इसका जवाब मिल जाएगा। और अगर आप उस टाइम को कुछ यूटिलाइज़ कर रहे हैं, कुछ सीख रहे हैं यूट्यूब से, कुछ देख रहे हैं अपना जो आपके काम का है, जो जिस जिसका आगे जाके आपको बेनिफिट होने वाला है, तो कुछ ऐसा देख रहे हैं तो आपको खुद ही अच्छा लगेगा कि हाँ मैंने आज कुछ काम किया है। तो ये आपको ये नहीं कि कोई बाहर से आपको रोकेगा, क्योंकि अगर इस चीज़ के लिए अगर कोई रोकेगा आपको तो आपको फिर उस चीज़ को आप और ज़्यादा करेंगे। तो ये आपको अपने अंदर से ही जो है इसमें रियलाइजेशन होना चाहिए कि इसमें हमारा क्या हार्म है और क्या हमें बेनिफिट है इसका। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आए और अपने जीवन में आप इस चीज़ को अप्लाई कर पाएँ। और अगर आप इस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। And thank you for watching my video.